Chapter 11, Capital Letters, Full Stop and Question Mark इसमें क्या करना है, क्लास की ये बता रहा है कि जब भी हम English के Words लिखते हैं तो जो हमारा First Letter होता है The First Letter of the Name of Person, Place, Week, Days and Months are written in Capital Letters हम सबको पता है कि ये सारी Person, Place, Week, Days and Months के नाम जब भी आते हैं तो हम इंको Capital Letters में लिखते हैं Just Suppose यहां पर लिखा है Miss Mala is our class teacher तो M-I-S Miss, Miss, जुकि ये First Word जब sentence स्टार्ट हो रहा है तो उसका First Word हमेशा Capital होगा Then Mala जो है, वो किसी Person का नाम है, कोई Person है तो उसके लिए उसका M जो है, वो Capital होगा ठीक है, तो इसके लिए हमने क्या-क्या Miss Mala is our class teacher और चुकि जब हमारा sentence खतम हो रहा है, तो हम Full Stop लगा रहे है यहां यह चीज यहां पर Finish हो गई है जैसे I live in New Delhi I, First Word है, इसलिए Capital Letter में है उसके बाद New Delhi, यह New Delhi का नाम है कोई City है, कोई जगहां को प्रदर्शत कर रही है इसलिए हमने यहां पर First Letter इस तरह किया है ठीक है, और इसी तरह Question Mark में होता है उसमें क्या होता है, जब हम कोई Question Put Up कर रहे होते हैं कि ठीक है, What is Your Name? तो What is Your Name हम तुम से पूछ रहे हैं कि What is Your Name? तो हम Question Put Up कर रहे हैं, तो वहाँ पर हम Question Mark का यूज करते हैं ठीक हो कि क्लास्ट